दोस्तों नमस्कार। दुनिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी और उस पॉलिटिकल पार्टी के नेता के तौर पर नरेंद्र मोदी, यानी दुनिया में सबसे ज्यादा लोकप्रिय नेता के तौर पर जिनकी पहचान है और समूची दुनिया में जो सबसे बड़े राजनीतिक दल के तौर पर जो मौजूद है, दोनों अपने बूते 2024 का लोकसभा चुनाव नहीं जीत सकते हैं। राजनीतिक कारणों पर मत जाइए, मौजूदा वक्त की राजनीतिक परिस्थितियों को सिर्फ समझने की आज कोशिश कर लीजिए, क्योंकि इतने बड़े राजनीतिक दल के पास कितनी बड़ी तादाद में कार्यकर्ताओं की फौज है, हर राज्य दर राज्य संगठन कितना मजबूत है, हर राज्य में 5 सितारा bjp का हेडक्वार्टर मौजूद है, जिले दर जिले दफ्तर बन रहे हैं। और इस दौर में मोदी सरकार का मतलब 2047 तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाने की सोच है। अब जरा कल्पना शुरू कीजिए, इस देश में सबसे बड़े राजनीतिक गठबंधन को लेकर अगर कोई याद किया जाता है तो वह नाम अटल बिहारी वाजपेयी का है। 42-44 राजनीतिक दलों को एक साथ लेकर उन्होंने सरकार चलाई थी और इस दौर में अपने तौर पर वही bjp नारा दे रही है 370 तो ले ही आएंगे और गठबंधन के साथ 400 पार होगा। लेकिन 42-44 नहीं बल्कि इस वक्त तो गठबंधन के साथ जुड़ रहे राजनीतिक दलों की तादाद हाफ सेंचुरी लगाने को तैयार है। यानी इतनी बड़ी तादाद में राज्य दर राज्य जो भी नेता आ रहा है वो अगर एक सीट भी चाहता है तो उसको दी जाएगी, वह साथ खड़ा हो जाए। अगर विपक्ष की तरफ से किसे तोड़ा जा सकता है तो तोड़ के आप उसे ले आइए, साथ खड़ा कीजिए, क्योंकि राजनीतिक तौर पर इस वक्त एक-एक वोट की जरूरत है। जी, एक-एक वोट की जरूरत है, एक-एक सीट की जरूरत है और कोई भी थोड़े से समुदाय को भी प्रभावित करने की स्थिति में होगा तो फिर उसे ले आइए। यह पहला मंत्र है। दूसरा मंत्र है कि विपक्ष कैसे कमजोर होता है, इस दिशा में भी ध्यान दीजिए। अगर किसी के आने से विपक्ष कमजोर हो जाएगा तो फिर उसे ले आइए। जाहिर है एक सीट देनी होगी, किसी को तो एक सीट भी देने की जरूरत नहीं होगी, उसके साथ तो राजनीतिक सौदा विधानसभा के चुनाव में होगा। लेकिन इस वक्त तो लोकसभा चुनाव है और गले की फांस दरअसल ये नारा बन चुका है, जहां पर 400 पार का नारा है। लेकिन स्थितियां इतनी विकट हो गई कि एक-एक दल जोड़ते जोड़ते 10, 20, 30, 38, 40, 44 और अब 50 के करीब पहुंच चुके हैं। हर किसी को कुछ चाहिए, हर कोई रूठ रहा है, वो बिहार हो, वो महाराष्ट्र हो, वह उड़ीसा हो या फिर वह आंध्र प्रदेश ही क्यों ना हो, राजनीतिक तौर पर सबको कुछ चाहिए और यह स्थिति उत्तर प्रदेश के भीतर भी सुगबुगाहट के तौर पर है।
तो क्या राजनीतिक तौर पर bjp अपने बूते चुनाव जीत पाने की स्थिति में नहीं है? जो नारे दिए गए उन नारों का मतलब सिर्फ यह बताना था कि हम यह कुछ कर रहे हैं, यह ठीक वैसा ही है जैसे अच्छे दिन आने का जिक्र हो रहा था, जैसे 15 लाख का जिक्र हो रहा था। तो क्या वाकई बहुमत को लेकर bjp फंस चुकी है और एक दो नहीं आधे दर्जन राज्यों में फंस चुकी है? तकरीबन 150 सीटों पर उसके सामने संकट मंडरा रहा है। अगर एक-एक पन्नों को आज खोला जाए तो हमें लगता है शुरुआत में आप जरूर जानना चाहेंगे कि क्या वाकई इस देश के 50 राजनीतिक दल bjp के साथ खड़े हैं। आज महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के नेता राज ठाकरे दिल्ली आए। एक होटल में जो ताज मानसिंह है वहां पर उन्होंने मुलाकात उनसे महासचिव bjp के विनोद तावड़े ने की। फिर वो अपनी गाड़ी में उन्हें बैठाकर महासचिव पहुंच गए देश के गृह मंत्री के घर पर, यानी अमित शाह के घर पर। और अमित शाह एक एक चीज जोड़-तोड़ कर रहे हैं, कौन आ रहा है, कैसे आ रहा है। यहां मुलाकात चल रही थी और दूसरी तरफ दूसरी तरफ सीता सोरेन, जो कि हेमंत सोरेन जो कि झारखंड के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, अभी जेल में है, या उनके बदले समझिए कि शिबू सोरेन के जो बेटे सबसे बड़े थे दुर्गा सोरेन, उनकी पत्नी सीता सोरेन, उनको तोड़ लिया गया, यानी सोरेन परिवार से कोई पहली बार टूटा है और यह bjp के लिए हर्षोल्लास की स्थिति है। तो क्या झारखंड के भीतर राजनीतिक तौर पर वहां भी एक-एक जीत अब मायने रखती है, या 2019 की जीत इस दौर में मुश्किल हो चली है कि वहां वो जीत भी पाएंगे या नहीं पाएंगे? और यह स्थिति महाराष्ट्र के भीतर शिवसेना को तोड़ दिया, एनसीपी को तोड़ दिया और अब राज ठाकरे चाहिए, क्योंकि ठाकरे परिवार को लेकर भावनात्मक तौर पर अभी भी शिवसेना नाम ना सही, लेकिन बाला साहब ठाकरे नाम जहन में आते ही उनका परिवार सामने आ जाता है। तो बेटा नहीं तो भतीजा चलेगा, तो राज ठाकरे को ले आए। दिल्ली के भीतर की दो तस्वीरें बहुत कुछ कहती है। एक तरफ राज ठाकरे की मुलाकात अमित शाह के साथ, जो अपने बेटे के साथ मिले, और दूसरी तरफ सीता सोरेन का bjp में शामिल होना। लेकिन सवाल तो यह है कि आखिर जरूरत क्यों पड़ रही है और इस देश के भीतर में bjp के सामने कौन सा संकट है। खुद प्रधानमंत्री मोदी लगातार दक्षिण राज्यों में रैली दर रैली कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त वह दो में भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का जिक्र नहीं कर रहे हैं, ना ही वो ये कह रहे हैं कि तीसरे नंबर की इकोनॉमी हो जाएगी। इस दौर में वो जानते हैं कि देश के सामने इलेक्ट्रल बॉन्ड के जरिए जो करप्शन की परिस्थिति कॉरपोरेट के आश्रय निकली है, उसको लेकर भी जनता के भीतर सवाल तो होंगे। तो वो कौन से सवाल उठा रहे हैं, हम इन पन्नों को खोलें उससे पहले हमें लगता है जरा समझिए, bjp जैसी राष्ट्रीय राजनीतिक दल जो कहती है कि उसकी सदस्य संख्या 10 करोड़ के पार की है, वहां पर bjp है, टूटी हुई शिवसेना है, टूटी हुई एनसीपी है, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी जो पशुपतिनाथ पारस की थी वह भी है, और दूसरी तरफ लोक जनशक्ति पार्टी जो रामविलास पासवान के नाम पर बेटे चिराग पासवान चला रहे हैं बिहार में, वह भी है, एआईडीएमके भी है, अपना दल सोनेलाल भी है, नेशनल पीपुल्स पार्टी भी है, नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी भी है, all India student union Jharkhand की वह भी मौजूद है, सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा भी है, मिजोरम नेशनल फ्रंट भी है, indigenous people's front of Tripura भी है, नगा पीपुल फ्रंट नागालैंड भी है, असम गण परिषद भी है, पीएमके भी है, तमिल मनीला congress भी है, यूनाइटेड पीपुल्स पार्टी लिबरल भी है, प्रहार जनशक्ति पार्टी भी है, राष्ट्रीय समाज पक्ष भी है, जन सुराज पार्टी भी है, कुकी पीपुल्स अलायंस भी है, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी जो मेघालय की है वह भी है, आरपीआई महाराष्ट्र में वह भी साथ है, सुखदेव भारतीय समाज पार्टी यूपी में वह भी साथ है, अकाली दल संयुक्त जो है, एसएडी संयुक्त जो है वो साथ है। और आज बातचीत निकली कि एसएडी को दोबारा यानी अकाली दल के साथ भी समझौता कर लिया जाए तो अगले 24 से 48 घंटों में आपके पास पंजाब से यह भी खबर आ जाएगी कि अकाली भी साथ bjp के खड़े हो गए। उधर महाराष्ट्र गोमांतक पार्टी भी है, निषाद पार्टी भी उत्तर प्रदेश में है, मांझी की पार्टी हम भी है, जनसेना पार्टी भी है, हरियाणा लोकहित पार्टी एक व्यक्ति के आश्रय आए लेकिन वो आ गई वह भी है, भारत धर्म जनसेना वह भी है, केरल कामराज congress वह भी है, पुथैया तमिलग्राम वह भी है, लोक जनशक्ति पार्टी का जिक्र पहले किया, गोरखा नेशनल लिबरेशन फ्रंट यह भी साथ में है। इन सब के बीच आरएलडी भी साथ आके खड़ी हो गई है, चंद्रबाबू नायडू भी साथ आकर खड़े हो गए हैं, आंध्र प्रदेश में दो पॉलिटिकल पार्टी साथ है। इस बीच मशक्कत नवीन पटनायक के साथ भी अभी तक चल रही है। हालांकि नवीन पटनायक के साथ के लोग और bjp के भीतर भी कुछ आवाज ऐसी है कि हम अपने बूते कर सकते हैं, लेकिन एक के बाद एक पार्टी जब आप गिनते चले जाएंगे, जिसका जिक्र हम आपसे लगातार कर रहे हैं, उसके बाद सोचिए इतने बड़े बड़ी तादाद में जरूरत क्या है। और जो पहले आ गए अब उनके भीतर गुस्सा है कि हमें कुछ जगह क्यों नहीं मिल रही है। पहले bjp के भीतर गुस्सा था कि आप दूसरों को ला रहे हैं, उन्हें कुछ सीट दे देते हैं। अब जो पहले राउंड में आए उनके भीतर गुस्सा है कि अब हमारे हिस्से में क्या आएगा। और यह स्थिति बिहार के भीतर बाखूबी फल फूल रही है।
पशुपतिनाथ पारस जो लंबे समय तक मंत्री रहे प्रधानमंत्री मोदी के मंत्रिमंडल में, आज उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और इस्तीफा देते वक्त उनके भीतर का गुस्सा सरलता के साथ उभर रहा था। इस मौके पर जब वो जान गए कि अब भतीजे की जरूरत पड़ गई तो भतीजा साथ है और पांच सीट उनको और हमको जीरो सीट, तो इसके मतलब क्या है? तो अंदरूनी तौर पर ऐलान हो गया कि हम भी उन सीटों पर तो जरूर लड़ाई लड़ेंगे जिन सीटों पर भतीजा चुनाव लड़ रहा होगा। यानी हमारी लड़ाई आपस की होगी, प्रधानमंत्री मोदी या bjp अमित शाह को कोई आहत नहीं पहुंचाएंगे। लेकिन ये सुर बगावत के हैं, असंतुष्ट होने के हैं, गुस्से के हैं, या bjp संभाल नहीं पा रही है। जब सब कोई आने को तैयार है, खास तौर से तब जब सबको पता है कि अगर अलग थलग रहेंगे तो पता नहीं किस दिन कहां पर रहना पड़े, आज बाहर हैं कल अंदर ना चले जाएं। तो जरा उनकी बात सुनिए जो कल तक मंत्री थे।
हम लोग पांच सांसद थे, हमारी पार्टी में पांच सांसद थे। मैंने बहुत ईमानदारी, बहुत लगन से, वफादारी से मैंने एनडीए की सेवा की। आज भी मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का शुक्रगुजार हूँ और मैं आज भी वो देश के नेता हैं, बड़े नेता हैं, लेकिन हमारी पार्टी के साथ और व्यक्तिगत रूप से हमारे साथ नाइंसाफी हुई, इसलिए मैं भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री से मैं त्याग पत्र देता हूं।
बिहार में नीतीश कुमार को तोड़ा जा चुका है, लेकिन बावजूद इसके गले की फांस इस दौर में दो राज्य सबसे बड़े हैं जो गठबंधन के तौर पर bjp की पहचान रहे हैं। और bjp जानती है इन दो राज्यों में अपने बूते वह राज्य में सत्ता बना नहीं सकती और लोकसभा का चुनाव जीत नहीं सकती है। बिहार और महाराष्ट्र, यहां की अट्ठासी सीट बड़ी मायने रखती है और इसी की वजह से वहां के राजनीतिक समीकरणों में bjp केंद्र में है। bjp के प्रति आक्रोश चुनावी जीत दिला देगा, bjp के साथ खड़े हो जाइए तो चुनावी जीत दिला देगा। यानी विपक्ष से हटकर जो ऐसे राजनीतिक दलों की कतार है जो bjp के साथ नहीं लेकिन इंडिया के साथ भी नहीं, लेकिन bjp के साथ और कभी इंडिया के साथ, इन परिस्थितियों के भीतर उनके भीतर अभी भी उहापोह की स्थिति है। और यही वजह है कि महाराष्ट्र में राज ठाकरे की जरूरत पड़ गई bjp को। और इससे बड़ा सवाल यह हुआ कि तब अजीत पवार को आप कितनी सीट देंगे? वह जितनी सीट मांगते हैं उतनी देते नहीं। एकनाथ शिंदे के भीतर से यह आवाज है, पिछली बार आपने जितनी सीट दी थी शिवसेना को, इस बार उतनी सीट क्यों नहीं देंगे, जबकि आप बिहार में नीतीश कुमार को उतनी ही सीट दे रहे हैं। नीतीश कुमार भी मुख्यमंत्री हैं, एकनाथ शिंदे भी मुख्यमंत्री हैं, लेकिन शिवसेना क्या नकली है? वो जो महाराष्ट्र के भीतर है, और जनता दल यूनाइटेड असली सही, लेकिन वह तो चक्कर लगाकर आ चुकी है इंडिया का, और इंडिया की पहली बैठक भी उसने की थी, तो क्या उसकी सौदेबाजी का दायरा बड़ा है? राजनीतिक तौर पर अलग-अलग राजनीतिक दल अपनी राजनीतिक जमीन देखकर सौदेबाजी जरूर करना चाह रहे होंगे, लेकिन छह राज्य सीधे-सीधे जिन परिस्थितियों के भीतर खड़े हैं और इस देश की तकरीबन डेढ़ सौ सीट सीधे-सीधे गठबंधन के आसरे अलग-अलग जगहों पर किसे कौन सी सीट दी जाए, इसको लेकर जो संकट है इसका रास्ता निकल नहीं पा रहा है। और शायद यही वजह है कि अगर कोई नेता चला गया bjp के साथ तो उस पॉलिटिकल पार्टी के भीतर सब कुछ ठीक है यह कह पाना मुश्किल है। यह सवाल महाराष्ट्र के भीतर एकनाथ शिंदे की पार्टी में भी है, जो शिवसेना के नाम से जानी जाती है, अजीत पवार के साथ भी है, जो बिना शरद पवार के वहां के लोग कैसे चुनाव लड़ेंगे, यह सवाल उनके भीतर भी है। और यही सवाल बिहार में जनता दल यूनाइटेड के भीतर भी मंडराने लगा है। और वहां से एक बड़े नेता जिनकी पहचान खास तौर से कोई आज से नीतीश के साथ नहीं रही है, लेकिन उन्होंने ये कहकर दिया सब कुछ तो ठीक चल रहा था, आप bjp में चले गए और आपने हमसे पूछा तक नहीं, ये कैसे हो सकता है? तो उनकी बात जरूर गौर करनी चाहिए।
दरअसल ये जो फैसला हुआ, ये जो सरकार चल रही थी बिहार में महागठबंधन की, इसमें बात विचार होना चाहिए था। एक अच्छी सरकार चल रही थी और जिसमें नीतीश जी की भी इमेज बन रही थी और साथ ही जो उनके डिप्टी सीएम थे तेजस्वी यादव, उनका काम बहुत अच्छा था, लोग अप्रिशिएट कर रहे थे, उनके नौकरी का मामला हो, रोजगार का मामला हो, और और लोगों ने अप्रिशिएट किया था और समाज में अच्छा एक मैसेज था। वो मैसेज ब्रेक हुआ और मैं ये समझता हूँ कि उनका भी कमिटमेंट था कि इस दफ़ा देश हित में और इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने के लिए, इंडिया के फ्यूचर को बचाने के लिए, मुस्तकबिल को बचाने के लिए इंडिया गठबंधन को जीतना चाहिए। तो वहाँ हम आहत हुए बहुत ज़्यादा और आज हम ये मजबूर हुए कि मतलब इस पार्टी को छोड़ करके कोई और रास्ता चुने।
जी, ये जेडीयू के नेता अली अशरफ फातमी साहब हैं, इन्होंने नीतीश कुमार का साथ छोड़ दिया। एक लंबी कतार है बिहार के भीतर, चाहे वो उपेंद्र कुशवाहा की हो, वह भी दिल्ली पहुंच गए कि हम भी रूठे हुए हैं। मांझी के भीतर भी लगातार हिचकोले मार रहा है कि पता नहीं इस लोकसभा चुनाव के बाद विधानसभा में उनकी हैसियत बचेगी या नहीं बचेगी, जिस रास्ते वो चल पड़े हैं। वो bjp के साथ जरूर है, लेकिन लीडर तो नीतीश कुमार हैं, उनके सामने भी मुश्किल है। पशुपति पारस इस दौर में दरवाजा खटखटा रहे हैं, किसी तरीके से लालू यादव मान जाएं तो उनकी एंट्री हो जाए। वह रामविलास पासवान को याद करा रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच युवा तबके की जरूरत है। तो चिराग को लेकर जो वादा निभाया गया और जिस बातों का जिक्र किया गया, तेजस्वी यादव को लगता है कि आज नहीं कल चिराग भी उस रास्ते से निकलकर आ जाएंगे उनके साथ, तो अभी पशुपति नाथ पारस को लेकर क्यों गेम खेला जाए। लेकिन देखिए दरवाजा खटखटाया जा रहा है। यह सवाल एकनाथ के साथ खड़े सांसदों का भी है और अजीत पवार के साथ का भी है। और नवीन पटनायक के यहां तो मुश्किल यह हो गई कि खुद ही बात को लीक bjp ने करा दी, उनके नेताओं ने करा दी, उसके बाद स्थितियां बदल गई। तो सोचिए 50 राजनीतिक दलों को साथ लेकर चलने वाली bjp के भीतर का संकट क्या है। सबसे बड़ा संकट यह है कि जिस विकसित भारत को लेकर जो सपना दिखाया गया, उस सपने से पहले 2019 में अगर आप चले जाइएगा तो उस समय ग्राम स्वराज का सपना bjp ने दिखाया था। 2019 में जो ग्राम स्वराज के मातहत जो भी अलग-अलग हिस्से इस देश में होने थे वो नहीं हुए। तो क्या विकसित भारत को लेकर प्रधानमंत्री मोदी जिन सपनों के आश्रय, जिन लकीरों को खींच रहे हैं, वह भी नहीं होंगे? इसीलिए इस दौर में उनके शब्दावली बदल गई, उनके मुद्दे बदल गए, राजनीतिक तौर पर जनता को किस रूप में साथ लेना है इसके लिए वो दोबारा लौट आए। उसी तरीके से राजनीतिक प्रहार करप्शन को लेकर विपक्ष पर करने लगे, जैसे 2014 में करते थे या विधानसभा चुनाव में करते थे। अब 10 साल के बाद तमिलनाडु के भीतर पहुंचकर जब वो जिक्र 2G का कर रहे हैं तो उसके बाद होते होते 2G को लेकर सीएजी ने जितने बड़े राजस्व के घाटे का जिक्र किया था, अगर उसको भी याद आप कर लीजिए तो इस दौर में 5G को लेकर जो रेवेन्यू लॉस इस देश को हुआ, अगर उस तुलना में देखें तो कहीं ये बड़ा फ्रॉड तो नजर नहीं आएगा। लेकिन इस दौर में करप्शन को क्या लीगलाइज्ड कर दिया गया, यह भी एक सवाल है। तो 5G से जो रेवेन्यू का लाभ हुआ वह 2G की तुलना में एक तिहाई भी नहीं है, लेकिन बावजूद इसके राजनीति चल पड़ी है और इसका जिक्र करने से प्रधानमंत्री चूक नहीं रहे हैं। क्यों उन्हें जिक्र करना पड़ रहा है? आज जो उन्होंने कहा पहले इनकी बात सुन लीजिए, उसके बाद बताएंगे ये सब कहने की जरूरत क्यों पड़ गई।
डीएमके और Congress two sides of the same coin है। डीएमके और congress का मतलब है बिग करप्शन। डीएमके और congress का मतलब है वन फैमिली रूल। इसलिए देश में congress की छुट्टी हुई तो देश आज 5G technology में पहुंच गया है, लेकिन तमिलनाडु में डीएमके का अपना अलग ही 5G चल रहा है। डीएमके का 5G आने एक ही फैमिली की फिफ्थ जनरेशन का तमिलनाडु पर कब्जा। इस 5G family ने 2G scam करके पूरी दुनिया में भारत और तमिलनाडु की इमेज गिराई है।
अब प्रधानमंत्री उन्हीं बातों का जिक्र कर रहे हैं जो 2013-14 में किया करते थे। यहां पर एक सवाल कोई भी पूछ सकता है कि आखिर विकसित भारत का मतलब होगा क्या? आपको भी मौका मिले तो आप गूगल में जाइए, वहां विकसित भारत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी टाइप कर दीजिए। उसके बाद वो साइट आपको ले जाएगी कि विकसित भारत की परिकल्पना प्रधानमंत्री मोदी के जहन में क्या है। उसे जब आप पढ़ेंगे तो हो सकता है आप सोचने लगे, अच्छा ये मतलब है। और वो मतलब क्या है? मतलब यह है कि गांधी जी के दौर में भारत सत्याग्रह, असहयोग, स्वदेशी, क्रांतिकारी रास्ता, शिक्षा में रिफॉर्म, इस दिशा में बढ़ रहा था। और इस दौर में अब, अब काशी, लखनऊ, विश्व भारती, गुजरात विद्यापीठ, नागपुर यूनिवर्सिटी, अन्नामलई, आंध्र, केरल यूनिवर्सिटी, इन जगहों पर हम कमाल करने वाले हैं। जो इस देश के भीतर में डेवलपमेंट इंडिया का जिक्र है वो युवाओं के जरिए है और युवा इन्हीं यूनिवर्सिटीज से निकलेंगे। और इस देश के भीतर में जो स्वच्छता अभियान है, जो डिजिटल इंडिया है, जो वोकल फॉर लोकल है, जो यूथ पावर है, वह इस देश में आर्थिक विकास करेगा, सामाजिक विकास करेगा, पर्यावरण में सुंदरता लाएगा, गुड गवर्नेंस लाएगा। इस दौर के भीतर में सब कुछ तो सामने आ गया। आर्थिक विकास का मतलब कॉरपोरेट है, सामाजिक विकास का मतलब इस दौर में जो कास्ट था वो नई जाति को, गरीब को, किसान को, मजदूर को, महिलाओं को, युवाओं को एक नई जाति के तौर पर परिभाषित करने की कोशिश हुई। यानी भारत के भीतर की जो सांस्कृतिक पहचान इस देश की जातियों से जुड़ी, उससे हटकर नई परिभाषा गढ़ने की कोशिश है। तो ऐसे में हमें लगता है कि 2019 का मैनिफेस्टो कभी निकाल लीजिए, उस मैनिफेस्टो के पेज नंबर 16 पे जाइए, उसमें लिखा हुआ है कि भारत ग्राम स्वराज बनाएगा। उस मैनिफेस्टो के भीतर इस बात की जानकारी है कि 2022 तक सबको घर मिल जाएगा, नहीं मिल पाया। 2024 तक हर घर में नल से पानी आ रहा होगा, नहीं आ रहा है।
डिजिटल इंडिया हो जाएगा यानी सूचना का सशक्तिकरण होगा, वह भी पिछड़ गया मामला। सड़क से समृद्धि आ जाएगी, वह भी ग्रामीण इलाकों में चीजें अधूरी पड़ी है। स्वच्छता से संपन्नता आ जाएगी, वह भी चीज अधूरी पड़ी है। और जब सरकार की ही वेबसाइट के भीतर जाकर इनका सच आप टटोलना चाहेंगे तो आपको जानकर हैरत होगी कि तकरीबन पांच लाख तेरह हजार से ज्यादा घर बन गए हैं, खाली पड़े हैं। तमिलनाडु, बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल समेत छह सात राज्य ऐसे हैं जहां पर एक लाख चौवालीस हजार घर जो बनने थे उसको विड्रॉ कर लिया गया है। वजह बताई नहीं गई कि बजट नहीं है या मुश्किल हालात है, लेकिन विड्रॉ कर लिया गया। जो पानी है जो हर घर में पहुंचना था वो पांच परसेंट ही पहुंच पाया है। और स्थिति यह है कि इस देश के भीतर में लगभग अंठानवे हजार चार सौ पचपन गांवों को लेकर दावा किया गया कि हम वहां पर पाइपलाइन बिछा रहे हैं और जानकारी निकल कर आई सिर्फ तेरह हजार पचासी गांव तक ये बात पहुंची है। जो डिजिटल इंडिया का था उसमें भारत नेट का जिक्र किया गया था। हम 2019 का जिक्र आपसे कर रहे हैं। उस समय था कि ढाई लाख ग्राम पंचायत में बेहतरीन स्थिति आ जाएगी और 2024 में 6307 ग्राम पंचायत में ही एक्टिव हो पाया है वाईफाई, बाकी जगहों पर हुआ नहीं है। जो सड़क का मसला है उसमें टारगेट था हर बरस इकतालीस हजार एक सौ इकहत्तर किलोमीटर, हुआ क्या पिछले बरस ये सत्रह हजार चार सौ सत्रह किलोमीटर ही हो पाया, उससे पहले सात हजार नौ सौ इक्यानवे किलोमीटर, उससे पहले नौ हजार चार सौ सत्तासी किलोमीटर। और इन सब के बीच जो सैनिटेशन की स्थिति थी, हमें लगता है इसके लिए बहुत भटकने की जरूरत नहीं है। इस देश के जिन जिन सांसदों ने गांव को गोद में लिया, उसमें प्रधानमंत्री के गांव का भी जिक्र कर लीजिए जो बनारस के भीतर आता है, अपने उनकी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी के भीतर, वहां भी जो शौचालय की स्थिति है उसको परखा जा सकता है, वह भी आधी अधूरी नहीं बल्कि विभत्स स्थिति में है। तो सवाल है कि जो सपने दिखाए जा रहे थे वो प्रधानमंत्री भी जानते हैं। इन सपनों के आसरे मुद्दे तो दब सकते हैं, लेकिन इस देश की सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों के भीतर जो लोग जी रहे हैं उनके सामने तो रोज ब रोज ऐसी परिस्थिति आएगी जहां वो अपने चुने हुए नुमाइंदे का दरवाजा ही खटखटाएंगे। और भारत के भीतर राजनीतिक सत्ता से बड़ी ताकत क्या होती है, और उस पर भी अगर सांसद है तो फिर क्या बात है। तो एक एक वोट मायने रखता है। उन लोगों को दरकिनार कर दीजिए, शांत कर दीजिए जिनके कांधे पर पुराना कोई भी बोझ है। और इसीलिए इस देश के में कोई प्रांत ऐसा नहीं जहां पर bjp कहे कि हम अपने बूते खड़े हैं। उसे जरूरत तो गुजरात में भी उन कांग्रेसियों की पड़ गई जो कि वोट पर असर डाल सकते थे, उन आम आदमी पार्टी के नेताओं की पड़ गई जो कि आवाज उठाकर मुद्दों को सामने ला रहे थे। तो गुजरात जो राजनीतिक प्रयोगशाला, जो वाइब्रेंट गुजरात, उसके जरिए जो इस देश को सपने दिखाए गए, जब वहां पर भी bjp अपने बूते नहीं है तो फिर किस राज्य का जिक्र आप किस तर्ज पर करेंगे? और इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि हाफ सेंचुरी राजनीतिक दल इस देश में bjp के साथ खड़े हैं, यानी दुनिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी और दुनिया के विकसित राष्ट्रों की कतार में खड़े होने का नारा, और इन सब के बीच दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता के तौर पर चेहरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, जो इस दौर में 2024 के चुनाव को लेकर लड़खड़ा ऐसे रहे हैं कि बंद गोदामों से भी जो नाम निकल कर आ जाए वह bjp में शामिल हो सकता है, दरवाजे उसके लिए खुले हुए हैं। यह स्थिति 24 के चुनाव को लेकर एनडीए की है जी नहीं, bjp की है जी नहीं, मोदी और अमित शाह की बिसात की है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।